देश का दिल कही जाने वाली दिल्ली सांस लेने को तड़प रही है, क्योंकि दिल्ली और इसके आसपास के इलाकों की हवा में जहर घुल चुका है। जहर भी ऐसा कि दिल्ली में लगातार पाँचवें दिन भी धुंध की एक घनी चादर छाई हुई है और अधिकतर इलाकों का एयर क्वालिटी इंडेक्स 500 के आंकड़े को छू रहा है, जो विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO की स्टैंडर्ड सीमा से करीब 100 गुना अधिक है। एक्सपर्ट्स की माने तो इस तरह की स्थिति अगले 15 से 20 दिनों तक बनी रह सकती है। शिकागो यूनिवर्सिटी के द्वारा किए गए एक अध्ययन के अनुसार दिल्ली के लोग जिस खराब क्वालिटी वाली हवा में सांस लेते हैं, उसके कारण उनकी उम्र करीब 12 वर्ष तक कम हो सकती है और साल दर साल ये खतरा बढ़ता ही जा रहा है। दिल्ली में प्रदूषण के बढ़ते स्तर का असर क्रिकेट वर्ल्ड कप पर भी दिखाई दे रहा है। श्रीलंका के खिलाफ अपना अगला मैच खेलने दिल्ली पहुँची बांग्लादेश क्रिकेट टीम ने प्रदूषण के मद्देनजर आज अपना अभ्यास सत्र स्थगित कर दिया और सोमवार को खेले जाने वाले इस मैच पर भी रद्द होने का पूरा खतरा बना हुआ है। नमस्कार, मैं Vikram Dev, the fourth one India में आपका स्वागत करता हूँ। दिल्ली के वायु प्रदूषण संकट का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि गाजा पर इजरायल के हजारों टन बारूद बरसाने के बावजूद गाजा की हवा अब भी दिल्ली से कई गुना बेहतर है। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि मौसम का हाल बताने वाली वेबसाइट एक्यू वेदर के मुताबिक आज सुबह गाजा में एयर क्वालिटी इंडेक्स सैंतीस दर्ज किया गया, यानी गाजा की एयर क्वालिटी आमतौर पर अधिकांश व्यक्तियों के लिए स्वीकार्य है। वहीं दिल्ली में एयर क्वालिटी इंडेक्स दो सौ तिरपन दर्ज किया गया, जिसे खतरनाक माना जाता है। अब तक दिल्ली के वायु प्रदूषण के दो बड़े कारण सामने आए हैं। पहला, अक्टूबर में बारिश का ना होना और दूसरा, पराली जलाने की घटनाओं का बढ़ना। दिल्ली को हवा की बेहतर गति या बारिश से राहत मिल सकती थी, लेकिन मौसम विभाग के मुताबिक इस साल अक्टूबर में मानसून खत्म होने के बाद सिर्फ 5.4 मिलीमीटर बारिश ही हुई है, जिसकी वजह से हवा में प्रदूषणकारी तत्व जमा हो गए हैं। बुरी खबर यह है कि मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार दिल्ली में कम से कम अगले छह दिनों तक बारिश नहीं होगी। अब बात करते हैं पराली जलाने की घटनाओं की। आंकड़ों के मुताबिक गुरुवार को दिल्ली की हवा में पीएम 2.5 बढ़ाने में पराली की हिस्सेदारी 25 प्रतिशत थी, जो गुरुवार को बढ़कर 35 प्रतिशत के पार हो गई। Punjab remote sensing centre data के मुताबिक पंजाब में फसल कटाई के मौजूदा सीजन में पराली जलाने के कुल 12,813 मामले सामने आए हैं और अभी भी 10 लाख हेक्टेयर में धान की फसल कटाई के लिए तैयार खड़ी है, जिसके कारण आने वाले दिनों में पराली जलाने के मामलों में बढ़ोतरी की पूरी आशंका है और निकट भविष्य में वायु प्रदूषण की समस्या से निजात मिलने की कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही है। लेकिन इस सब के बीच राजनीति जमकर की जा रही है।
दिल्ली में बढ़ते प्रदूषण को देखते हुए भारतीय जनता पार्टी के नेता दिल्ली की जनता को फ्री मास्क बांट रहे हैं और वहीं दिल्ली के एलजी वी के सक्सेना ने मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के साथ आपात बैठक भी बुलाई है। वही अरविंद केजरीवाल जिनके पास पंजाब में सरकार बनाने से पहले पराली निस्तारण के लिए कई योजनाएँ और तरीके थे। इसके अलावा दिल्ली के पर्यावरण मंत्री गोपाल राय भी केंद्र सरकार से पत्र लिखकर दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और राजस्थान के पर्यावरण मंत्रियों की बैठक के लिए आमंत्रित करने की बात कह रहे हैं, ताकि वायु प्रदूषण को रोकने के लिए जरूरी कदमों की चर्चा कर सकें।
कल का आपने देखा होगा कि कल सबसे जो प्रदूषित जगह थी दिल्ली नहीं थी, ग्रेटर नोएडा थी। लेकिन सीएक्यूएम के हर आदेश की भाजपा की सरकारें धज्जियाँ उड़ा रही हैं। वो मानने को तैयार नहीं है, केंद्र सरकार बोलने को तैयार नहीं है और भारतीय जनता के प्रवक्ता प्रवचन देने से बाज आने को तैयार नहीं है। अकेली सरकार है आम आदमी पार्टी की जिसने वादा किया था कि पराली को कम करेंगे और पंजाब के अंदर 50 परसेंट से ज्यादा पराली कम किया है, काम किया है इसलिए कम हुआ है, अगली, अगली बार और भी कम करेंगे। लेकिन एक बात समझना सबको जरूरी है कि ये जो प्रदूषण की समस्या है पूरे उत्तर भारत की समस्या है, सबको सहयोग करना पड़ेगा। और जो जो सरकारें हैं, चाहे आम आदमी की सरकार हो, चाहे कांग्रेस की सरकार हो या भाजपा की सरकार हो, सरकारें बदल जाने से प्रदूषण की समस्या नहीं बदल रही है, इसलिए सबको अपनी जिम्मेदारी निभाना पड़ेगा।
हालात वाकई गंभीर हैं और अगर आप दिल्ली में रहते हैं या दिल्ली जाने का प्रोग्राम बना रहे हैं तो अपना ध्यान खुद रखिएगा, क्योंकि जिन लोगों को आप अपना प्रतिनिधि समझते हैं वो तब तक आपके लिए उपलब्ध नहीं होंगे जब तक चुनाव नहीं आते। अगर आपको ये प्रोग्राम अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और the fourth one India को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अब तक के लिए इतना ही, मुझे दीजिए आज्ञा, धन्यवाद।